Hi everyone, welcome to Khushi की दुनिया। तो आइए सुनते हैं Malcolm Gladwell की बुक Outlier से। इंट्रोडक्शन, ये आउटलाइनर्स कौन होता है? आउटलाइनर्स वो इंसान है जो बाकी लोगों से हट के करते हैं। वो भीड़ का हिस्सा नहीं होते हैं, बल्कि कुछ अलग और अनोखा होता है। ऐसे लोग जो सफलता की चोटी छूते हैं। आउटलायर्स जीनियस होते हैं, एथलीट, रॉकस्टार, बिजनेस टाइकून्स और दुनिया के बिलियनियर्स लोग होते हैं। मगर उनका राज क्या है? हम अक्सर ऐसे लोगों को ज़्यादा पसंद करते हैं जो कामयाब है, गरीब से अमीर बनने की कहानी में इंस्पायरिंग करती है। ऐसे लोगों के बारे में हम बहुत कुछ, बहुत सी बातें जानना चाहते हैं, जैसे कि उनका लाइफस्टाइल क्या है, वह कैसे रहते हैं, उनकी पर्सनैलिटी कैसी है, क्या उनमें कोई ख़ास टैलेंट है। ऐसी बहुत सारे सवाल हमारे दिमाग में उठते रहते हैं। हमें लगता है कि हमने अपनी किसी खास क्वालिटी की वजह से ही वे कामयाब हुए हैं, मगर असलियत कुछ और होती है जो हमें अक्सर दिखाई नहीं देती है। इस किताब में हमें कुछ ऐसी बातें सीखने मिलेगी जो हम बताएँगे कि सक्सेस को लेकर के हमारी सोच कहाँ गलत है। हमारे हिसाब से सक्सेस सिर्फ एक पर्सनल चीज़ है। हमें लगता है कि जो लोग सक्सेसफुल हैं उन्होंने सब कुछ अपने दम पर किया है। उनकी कामयाबी पे कामयाबी के पीछे सिर्फ और सिर्फ उनकी ही काबिलियत है। तो क्या सिर्फ टैलेंट होने से काम चल जाएगा? अपब्रिंगिंग क्या है उन लोगों का, क्या जो उनकी कामयाबी के पीछे हैं? सोसाइटी और कल्चर का क्या जिसे वे बिलोंग्स करते हैं? इन आउटलायर्स की कहानी पढ़ के हम इन सवालों के जवाब ढूँढने की कोशिश करेंगे। हमें इनसे सीख लेकर सक्सेस को नए नज़रिए से समझने की कोशिश करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं कैनेडियन हॉकी। हॉकी कनाडा का पॉपुलर स्पोर्ट है। वहाँ के लड़के इसे किंडरगार्टन से ही सीखना स्टार्ट कर देते हैं। हर साल स्कूलों में हॉकी लीग होती है, मगर सवाल ये है अपने नेशनल टीम्स के लिए बेस्ट प्लेयर्स कैसे चुनते हैं। और ये बात गौर करने वाली है, ज़्यादातर बेस्ट हॉकी प्लेयर्स जनवरी से मार्च के बीच में पैदा हुए लोग हैं। तो ऐसा कैसे हो गया? इसका सीक्रेट ये है कि हॉकी कोच क्लास के सबसे बड़े एज के लड़के को ही चुनते हैं। जैसे कि मान लीजिए कोई लड़का दिसंबर में पैदा हुआ हो तो उसे टीम में नहीं चुना जाएगा। बड़ी एज वाले लड़के फिजिकली ज़्यादा मजबूत होते हैं, इसीलिए उनको चुना जाता है। एज में माइन मात्र महीनों का गैप भी लड़कों की बॉडी में काफ़ी डिफरेंस पैदा कर देते हैं। नौ से दस की उम्र के बच्चे के बीच के उम्र वाले लड़के का चुनाव इसी हिसाब से किया जाता है। जो लड़के उम्र में बड़े होते हैं उन्हें कोच ट्रेनिंग देते हैं। उन्हें बाकियों से तीन गुना ज़्यादा प्रैक्टिस भी करनी पड़ती है। अपने टीम्स में पहुँचने तक ये लड़के हॉकी के खेल में एक्सपर्ट बन चुके रहते हैं और उन्हें फिर बड़ी लीग्स में खेलने के लिए भेज दिया जाता है। यही सिलेक्शन प्रोसेस बाकी खेलों के लिए भी है। एक डिफरेंस ओलंपिक्स में भी काफ़ी मायने रखता है। साल के दूसरे हिस्से में दूसरे हिस्से में पैदा हुए बच्चों का टैलेंट अक्सर अनदेखा ही रह जाता है, क्योंकि छोटी उम्र वाले बच्चों को अक्सर स्पोर्ट्स में उतना इनकरेजमेंट नहीं मिल पाता जितना मिलना चाहिए। पर अगर उन्हें भी उतना ही सपोर्ट्स और मौका मिले तो उनका हुनर भी निखर सकता है। हो सकता है कि उनमें से भी कोई सक्सेसफुल एथलीट बन जाए। कनाडा की नेशनल हॉकी टीम इसको इसको इंसिडेंट की वजह से ही आउटलायर्स बने। ये इसीलिए हुआ क्योंकि उनके प्लेयर्स पहले पैदा हुए थे और फिजिकली मज़बूत थे। उन्हें सक्सेसफुल होने का मौका दिया गया और इसी तरह उन्हें एक के बाद एक मौके मिलते ही रहे। हमारा समाज उन्हीं को ज़्यादा मौके देता है जो सक्सेसफुल, जो ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं। उनके लिए हर दरवाज़ा खुला रहता है, जो उनका स्टेटस और भी ऊँचा कर देता है। और वे लोग जो फेल होते हैं, उन्हें समाज डिसमिस कर देता है, क्योंकि ये हमारे सक्सेस को देखने का नज़रिया ही ऐसा है। हम केवल पर्सनल अचीवमेंट को ही सब कुछ समझते हैं। हम कभी ये नहीं सोचते कि हम कैसे, किसे मौका दे रहे हैं और किसे नहीं। सक्सेसफुल होने में इसका भी एक बड़ा हाथ है। इन जो, इन थाउज़ेंड आवर्स जब हम किसी भी चीज़ में एक्सपर्ट हो जाते हैं तो उसके प्रैक्टिस करना छोड़ देते हैं, क्योंकि अब आपको और प्रैक्टिस करने की ज़रूरत महसूस नहीं होती है। 1990 के बर्लिन के एकेडमी ऑफ़ म्यूज़िक में एक स्टडी की गई थी, जिसमें साइकोलॉजिस्ट का एक ग्रुप ये पता करना चाहता था कि प्रैक्टिस के प्रैक्टिस और टैलेंट सक्सेस के लिए कितने ज़रूरी हैं। क्या वायलिनिस्ट अपने टैलेंट की वजह से इतना कर, अच्छा कर पाते थे या फिर ये फिर उनके प्रैक्टिस का नतीजा नतीजा है। साइकोलॉजिस्ट ने पाया कि जो स्टूडेंट जितना ज़्यादा टाइम प्रैक्टिस में लगाते हैं, वे उतना ही अच्छा वायलिन बजाते हैं। बच्चे जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं, उतना ज़्यादा वक्त अपने प्रैक्टिस के लिए देते हैं और 20 साल की उम्र तक आते आते वे बेस्ट वायलिनर्स बन चुके रहते हैं और पहले से दस हज़ार घंटे की प्रैक्टिस कर चुके होते हैं। यही स्टडी पियानिस्ट पर भी किया गया, जो एमेच्योर थे, उन्होंने बचपन में सिर्फ़ 2000 घंटे की ही प्रैक्टिस की थी, मगर प्रोफेशनल लोग हर साल अपने प्रैक्टिस का टाइम बढ़ा देते हैं और 20 साल तक होते होते इन्होंने कुल 10 साल, दस हज़ार घंटे की प्रैक्टिस कर ली होती है और इससे साइकोलॉजिस्ट को पता लग गया कि इसमें नेचुरल जैसी कोई बात नहीं है। ऐसा कोई म्यूजिशियन नहीं है वो हुआ जो कम प्रैक्टिस करके भी बेस्ट म्यूजिक, म्यूजिशियन बना होगा। किसी भी चीज़ में वर्ल्ड क्लास बनने के लिए आपको कम से कम दस हज़ार घंटे की प्रैक्टिस तो करनी ही पड़ेगी। बाकी स्टडीज़ में भी ये जादुई नंबर प्रूव हो चुका है। म्यूजिशियन से लेकर के एथलीट, राइटर और क्रिमिनल्स मास्टरमाइंड तक सबको टॉप तक पहुँचने के लिए दस हज़ार घंटे प्रैक्टिस करने की ज़रूरत पड़ती ही है। ऐसा लगता है कि शायद हमारे दिमाग को किसी भी चीज़ का मास्टर बनने और महारत हासिल करने में दस हज़ार घंटे तो चाहिए ही चाहिए। लेकिन सच तो यह है कि हर कोई दस हज़ार घंटे स्पेंड नहीं कर सकता। ऐसे आप खुद से अचीव कर ले, ये पॉसिबल नहीं है। जब आप छोटे होते हैं तब आपके पेरेंट्स सपोर्टिव होने चाहिए। बड़े होने के बाद आपके पास इतना खाली टाइम होना चाहिए, लेकिन मगर आप गरीब हैं और काम करना अपनी मजबूरी है तब आपके पास इतना टाइम नहीं होगा कि आप प्रैक्टिस कर सकें। ऐसे में दस हज़ार घंटे की प्रैक्टिस होना किसी बड़े मौके के, मौके से कम नहीं है। अब बिल गेट्स का उदाहरण ले लीजिए, वे एट ग्रेड से प्रोग्रामिंग करते आ रहे हैं। ये उनके लिए खास अपॉर्चुनिटी थी क्योंकि ये 1960 का वक्त था। उस टाइम में सिर्फ अमीर लोग के पास ही कंप्यूटर होता था। बिल गेट्स ने के पिता एक वकील थे और उनकी माँ एक अमीर घर की थी। उन्होंने बिल गेट्स को सी आर सिएटल के एक एलाइट स्कूल लेक स्टाइल में डाला, जो कि उन्नीस सौ अड़सठ के कुछ ऐसे गिने चुने स्कूल में शामिल थे जहाँ पे कंप्यूटर था। स्कूल से आठवीं ग्रेड से लेकर के हाई स्कूल तक बिल गेट्स ने कंप्यूटर की प्रोग्रामिंग लगातार की। जब वे इस कॉलेज से निकल करके माइक्रोसॉफ्ट स्टार्ट करने की तैयारी कर रहे थे, उन्होंने कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में दस हज़ार घंटे से ज़्यादा की प्रैक्टिस कर ली थी। वे एक बहुत ब्रिलियंट प्रोग्रामर और एंटरप्रेन्योर थे, मगर बिल गेट्स को वो खास मौका मिला जो, जैसे कि वो खुद कहते हैं, मैं बहुत लकी था। एक आउटलायर्स बनने के लिए आपको एक खास अपॉर्चुनिटी की ज़रूरत है। आपको वो लकी मौका मिलना चाहिए जिसे आप खुद को प्रूव कर सकते हैं। अगर आपके पास एक हटकर टैलेंट है तो आपको एक हटकर मौके की भी सख्त ज़रूरत है। अब आगे बात करते हैं बीटल्स की। बीट ऊपर देखो, एक नज़र डालो उस आदमी पर जिसके पास कभी कुछ नहीं था, ना कोई खानदान और ना ही कोई सिर पे किसी के हाथ, मगर आज वे जो भी हैं सिर्फ अपने दम पर ही है। ये शब्द रॉबर्ट विंथ्रॉप ने बेंजामिन फ्रैंकलिन के स्टैच्यू से पर्दा उठाते हुए कहा था। तो क्या सच में आउटलायर्स ऐसे ही होते हैं? हम सक्सेसफुल लोगों की ऑटोबायोग्राफी पढ़ करके ऑब्सेस्ड हो जाते हैं क्योंकि उन सब की ज़िंदगी का शुरुआत बेहद मामूली होता है, मगर उन सबने सारी मुश्किलों का सामना करते हुए सक्सेस हासिल की क्योंकि उन सब के पास कोई ना कोई खूबी थी। उनके सफलता के पीछे जो चीज़ हमें दिखाई नहीं देती है वो है अपॉर्चुनिटी। जैसे बेंजामिन फ्रैंकलिन को बहुत सारे मौके मिले थे और एडवांटेजेस भी। आउटलायर्स के सक्सेस के पीछे उनके पेरेंट्स और उनकी कम्युनिटी का भी हाथ होता है। एक तरह से वे अपने कल्चर और अपने पूर्वजों की लेगेसी के एहसानमंद होते हैं। अगर हमें ये जानना है कि कोई इंसान कैसे सक्सेसफुल बनता है तो सिर्फ उसकी क्वालिटी जानना ही काफ़ी नहीं है। हमें ये भी जानना होगा कि वे आदमी कब और कहाँ पैदा हुए हैं और पले बड़े कैसे हैं। अब जैसे कि बीटल्स को ले ही लीजिए, पॉपुलर होने के बाद, होने से पहले उनको हैमबर्ग जर्मनी में अपना खास मौका मिला था। ये 1960 की बात है। उस वक्त बीटल्स सिर्फ एक हाई स्कूल बैंड हुआ करता था। उन दिनों हैमबर्ग में स्ट्रिपलर्स, स्ट्रिपलर्स क्लब्स की भरमार थी। ऐसे में ज़्यादा कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए रॉक बैंड काफ़ी डिमांड पे थे।
वहीं एक ब्रूनो नाम का क्लब हुआ करता था, जहाँ लिवरपूल, इंग्लैंड में से कई बैंड्स बुलाए जाते थे। क्लब का मालिक फिलिप नॉर्मन चाहता था कि उसके क्लब में बैंड लगातार घंटों तक बजाता रहे। जैसे जॉन लेनन ने हैमबर्ग में अपने एक्सपीरियंस के बारे में कहा था, हम और भी ज़्यादा बेहतर होते जा रहे थे और हमारा कॉन्फिडेंस भी बढ़ रहा था। हम बहुत बढ़िया करने की कोशिश कर रहे थे, पूरे दिलो जान से, ताकि हम इसमें अपना बेस्ट दे सकें। रोज़ रात को हैमबर्ग के क्लब्स में बीटल्स पूरे आठ घंटों तक में बजाते रहते थे। इस प्रैक्टिस से उनकी क्रिएटिविटी, उनका स्टेमिना, उनका डिसिप्लिन बढ़ने लगा था। और लिवरपूल में उन, उन्होंने एक ही घंटा एक गाना बजाते, मगर हैमबर्ग में उन्हें इसके डिफरेंट वर्जन बजाने पड़ते थे। वे आठ घंटे कवर करने के लिए रॉक एंड जैज़ भी बजाते थे और 18 महीने के अंदर बीटल्स हैमबर्ग में 270 रातों के परफॉर्मेंस दे चुके थे। जब 1964 में वे जब पॉपुलर हुए तो तब तक उन्होंने 1200 से ऊपर ऊपर लाइव परफॉर्मेंस दे चुके थे। यही चीज़ थी कि जो उन्हें बाकी के रॉक एंड रोल बैंड से अलग करते थे। लाइव ऑडियंस के साथ उनकी प्रैक्टिस बाकियों से कहीं ज़्यादा थी। हैमबर्ग में बीटल्स को खास मौका मिले और उन्हें हैमबर्ग जर्मनी के कल्चर और कम्युनिटी का भी फ़ायदा हुआ। जैसे कि फिलिप नॉर्मन ने कहा था, जब वे वहाँ थे कुछ खास अच्छे नहीं थे, मगर वे जब वहाँ से लौटे तो बेहतरीन होके निकले, सबसे अलग, कोई भी उनके जैसा नहीं था। इस तरह से उनकी शुरुआत हुई। और कार्नेज, मॉर्गन और रॉकफेलर। हिस्टोरी हिस्टोरियंस ने ह्यूमन हिस्ट्री के पचहत्तर सबसे अमीरों की लिस्ट बनाई है। उन्होंने इसमें फेरोजोल फेरोजोल थियोपाजो के से लेकर के उसके बाद तक के लोग को शामिल किया है। उन्होंने दुनिया के हर कोने में सबसे अमीर लोगों को ढूँढने की कोशिश की है। हैरानी की बात है, उनमें से ट्वेंटी परसेंट लोग सिर्फ अमेरिका के ही एक ही खानदान के थे। एनजीओ कार्नेज इस लिस्ट में हैं। वे 1835 में पैदा हुए थे। जेपी मॉर्गन अठारह में पैदा हुए थे, जबकि जॉन रॉकफेलर अठारह में पैदा हुए थे। इन पचहत्तर अमीर लोगों में ग्यारह दूसरे अमेरिकन भी शामिल थे। ये सब 1830 से लेकर के 1840 के बीच में पैदा हुए थे और सब के सब आज भी, आज बेहद अमीर हैं। क्या ये सिर्फ इत्तेफाक है? इसके पीछे क्या वजह हो सकती है? अगर हम ध्यान से देखें तो पता लगेगा कि 1860 से लेकर 1870 के बीच में अमेरिका की इकोनॉमी में बहुत बड़े बदलाव आए थे। ये वो टाइम था जब वो वर्ल्ड स्ट्रीट डेवलप्ड हो रहा था, स्टील मैन्युफैक्चर होने लगा था और रेल रोड्स कंस्ट्रक्ट हो रहे थे। अमेरिकन इकोनॉमी ट्रेडिशनल से मॉडर्न हो रही थी। इस लिस्ट में शामिल सारे आउटलायर्स को इस इकोनॉमिक बूम के हिसाब से एकदम सही वक्त मिला। 1840 में पैदा हुए लोग बहुत छोटे थे और 1820 में पैदा हुए लोग बूढ़े थे।
कार्नेगी, मॉर्गन और रॉकफेलर की उम्र बिल्कुल सही थी और उन्हें इस बात का फ़ायदा मिला कि वे अपने देश की इकोनॉमिक ग्रोथ का पूरा बेनिफिट ले पाए। इन अमीर लोगों के पास टैलेंट भी था और विजन भी, पर सबसे बढ़कर के उनके पास में उस हॉकी प्लेयर की ही तरह एक चीज़ थी और वो थी स्पेशल अपॉर्चुनिटी। वे फाइनेंस और स्टील इंडस्ट्री में राज करने के लिए आए थे क्योंकि वे सही वक्त और सही जगह पर पैदा हुए थे। बिल गेट्स और स्टीव जॉब्स। चलिए नेक्स्ट सिलिकॉन वैली के आउटलायर्स पे एक नज़र डालते हैं। उन्हें अपनी स्पेशल अपॉर्चुनिटी 1975 में मिली थी, जब पर्सनल कंप्यूटर ऑल्टेयर 88 लॉन्च हुआ था। पुरानो कंप्यूटर मॉडल काफ़ी भारी भरकम थे और महंगे भी हुआ करते थे, लेकिन ऑल्टेयर की कीमत तो सिर्फ तीन सौ संतानवे डॉलर थी। इसे खुद ही घर में असेंबल किया जा सकता था और कोई भी इसे खरीद कर इस्तेमाल कर सकता था। 1975 में पर्सनल कंप्यूटर के दौर शुरू स्टार्ट हो गया। अगर उस वक्त आप बहुत छोटे या बहुत बूढ़े होते तो वो स्पेशल अपॉर्चुनिटी आपको नहीं मिलती, पर अगर आप उन्नीस के बाद पैदा हुए होते तो आपको हाई स्कूल में होते उस टाइम पे, लेकिन अगर आप उन्नीस सौ बावन से पहले जन्मे होते तो शायद आप आईबीएम में जॉब कर रहे होते। 1975 में आईबीएम सिलिकॉन वैली के एक एस्टैब्लिश्ड कंपनी बन चुकी थी। ये कंप्यूटर के मेन फ्रेम प्रोड्यूस करके बिलियंस कमा रही थी। जो जॉब करने की उम्र में थे, पहले वो, पहले से वो कंपनी में मौजूद थे और अच्छा कमा रहे थे, लेकिन वे ओल्ड पैराडाइज को बिलोंग करते थे। उनको स्पेशल अपॉर्चुनिटी नहीं मिल, मिली थी। पर्सनल कंप्यूटर के रेवोल्यूशन के दौर में पैदा होने का सही उम्र 1955 में पैदा होने वालों का ही था, क्योंकि 1975 में ये जनरेशन सीधे कॉलेज से निकल करके आई थी। उनके पास अपॉर्चुनिटी थी कि वे मॉडर्न कंप्यूटर के फील्ड में पॉसिबिलिटीज़ एक्सप्लोर कर सके। 1955 में पैदा हुए सॉफ्टवेयर बिलियनियर कौन है? बिल गेट्स अक्टूबर 28, 1955 में पैदा हुए थे। उनके माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर पॉल एलन जनवरी 21, 1956 में पैदा हुए थे। उन्होंने साथ में लेक साइड से पढ़ाई की थी। दोनों बेस्ट फ्रेंड्स हैं और लेक साइड कंप्यूटर क्लब के मेंबर्स भी। स्टीव जॉब्स फरवरी 24, 1955 में पैदा हुए थे। जॉब्स गेट्स की तरह बचपन से ही अमीर नहीं थे, उन्होंने अडॉप्ट किया गया था, मगर उनकी परवरिश माउंटेन व्यू कैलिफोर्निया में हुई थी। ये जगह सिलिकॉन वैली के सेंटर में थी। जॉब्स ऐसे आस पास पड़ोस में पले बढ़े जहाँ पे हेवलेट पैकर्ड के इंजीनियर्स रहते थे। उन्होंने एचपी साइंटिस्ट के कॉन्फ्रेंस अटेंड किए। वे माउंटेन व्यू के फुली मार्केट में इलेक्ट्रॉनिक स्पेयर पार्ट्स बेच रहे बेच रहे थे। जब स्टीव जॉब 12 साल की उम्र में थे, उन्हें बिल हेवलेट का नंबर एक फ़ोन बुक में मिला। उन्होंने एचपी के को फाउंडर को फ़ोन करके पूछा कि क्या उन्हें स्पेयर पार्ट्स चाहिए।
जॉब्स ने ना केवल स्पेयर पार्ट्स बेचे, बल्कि उन्हें एचपी में समर जॉब भी मिल गई। ऐसा नहीं है कि यूएस के सारे बिज़नेस टाइकून्स 1955 और 1830 में ही पैदा हुए, मगर उनकी स्टोरीज में एक आम बात है, हम इंडिविजुअली अचीवमेंट देखने में इतने खो जाते हैं कि हम पैटर्न नहीं देख पाते हैं। इन सभी सक्सेसफुल लोगों का खास मौके, को खास मौके मिले, उन्होंने इस मौके को लपका और इसका पूरा पूरा फ़ायदा उठाया। वे ऐसे टाइम में पैदा हुए जब सोसाइटी उन्हें अपने हार्ड वर्क का पूरा इनाम दे सकती थी। उनकी सक्सेस सिर्फ़ उनकी कमाई हुई नहीं थी। जिस दौर में वे पैदा हुए थे, उनका भी उनकी सक्सेस में एक बहुत बड़ा रोल था। और एशियंस और मैथ कभी सोचा है एशियंस मैथ में क्यों अच्छे होते हैं? आप कहेंगे कि शायद बहुत सारे रीजंस हैं, लेकिन ये सोचना मुश्किल है कि इनके कल्चर में ही कुछ गहराई से छुपा हुआ है। एशियंस अपनी कल्चर लेगेसी की वजह से मैथ में आउटलायर्स होते हैं। उनके पास में लॉजिकल नंबर्स, नेमिंग और अकाउंटिंग सिस्टम्स हैं। चाइनीज़ में नंबर वर्ड्स बहुत वर्ड बहुत ही छोटे होते हैं। सात उनके वहाँ की है और चार उनके यहाँ सी है। इंग्लिश में उन्हें सेवन और फोर बोलते हैं। तो चाइनीज़ में नंबर नेम याद रखना और बोलना आसान है, क्योंकि वे छोटे हैं। हम इलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन इंग्लिश में काउंट करते हैं, पर हम वन तीन, टू तीन और या थ्री तीन क्यों नहीं कहते? चाइनीज़, जापानीज़ और कोरियंस के नंबर सिर्फ़ इलेवन के लिए टेन वन, ट्वेल्व के लिए टेन टू और ट्वेंटी के लिए टू टेंस और ट्वेंटी वन के लिए टू टेंस वन है। इंग्लिश में नंबर नेम्स इरेगुलर है, लेकिन एशियंस के लिए नंबर्स को ऐड करना ज़्यादा आसान है। Thirty seven plus twenty two करने के लिए उन्हें एक इंग्लिश फ़र्स्ट ग्रेड पहले थर्टी सेवन और ट्वेंटी टू को नंबर्स में कन्वर्ट करेगा, फिर जोड़ेगा। मगर एशियंस के लिए थ्री टेन सेवन और टू टेन टू को प्लस करना ज़्यादा आसान है, क्योंकि इक्वेशंस के उनके सामने है। जब आप five ten nine five ten nine ही होगा। एशियन नंबर सिस्टम बिल्कुल सीधा है। एशियन बच्चे वेस्टर्न बच्चों के मुकाबले जल्दी काउंटिंग करना, नंबर याद रखना और कैलकुलेट करना सीख लेते हैं। उनको यहाँ फ्रैक्शन भी ज़्यादा आसान है। थ्री बाई फाइव इंग्लिश में थ्री फिफ्थ होगा। चाइनीज़ लोग कहते हैं out of five parts parts take three. एक छोटा बच्चा भी फ्रैक्शन को वर्ड्स में बोल सकता है। न्यूमरेटर को पहले ही डिनोमीटर से अलग किया जा चुका है। इंग्लिश में डेडिक नंबर जैसे कि twenty one, twenty two, twenty three के लिए पहले आता है, मगर टीन्स के लिए यूनिट नंबर पहले आता है, जैसे कि फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन।
पहले से ही वेस्टर्न बच्चों को मैथ में दिल ऊब जाता है। मैथ कुछ समझ में नहीं आता, इसकी भाषा बहुत मुश्किल है। इसके बेसिक रूल्स बहुत बेढंगे और कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। अपने सिंपल और लॉजिकल नंबर सिस्टम की वजह से एशियन बच्चों को मैथ सीखना मज़ेदार लगता है। वे जल्द ही आसानी से इसे सीख जाते हैं, क्योंकि उनके नंबर्स ही उनको ये एडवांटेजेस देते हैं। तो इस बात इस बात से ये पता चलता है कि क्यों एशियंस मैथ में टैलेंटेड होते हैं। लेकिन ईस्ट और वेस्ट के नंबर सिस्टम के बीच का डिफरेंस इस बात का इरासत भी देता है कि मैथ में अच्छा होना भी किसी ग्रुप के कल्चर से जुड़ा हुआ हो सकता है। राइस पैडी तो चाइनीज़ लोग हज़ारों साल से चावल की खेती करते आ रहे हैं। उनकी अनोखी चावल उगाने की टेक्निक को कई दूसरे एशियन देशों ने भी अपनाया था। राइस कल्टीवेशन का प्रोसेस बहुत ही मेहनत वाला है। वे वीट यानी कि गेहूँ की तरह नहीं है कि बस खेत तैयार किया और बोना स्टार्ट कर दिया। चावल उगाने के लिए किसानों को पेडीज बनाने पड़ते हैं और इनमें पानी की भरपूर सप्लाई होना ज़रूरी है। किसान पानी की सप्लाई के लिए चैनल्स और टैंक्स बनाते हैं, फिर मुलायम मिट्टी में चावल के पौधों को प्लांट किया जाता है, फिर फर्टिलाइज़र के लिए चाइनीज़ इंसानी खाद और बाकी ऑर्गेनिक मटेरियल इस्तेमाल करते हैं। राइस कल्टीवेशन का काम पूरा परिवार मिल करके करता है। किसान का परिवार, रिश्तेदार और दोस्त सब इस काम में मदद करने आते हैं। इस बात का खास ध्यान रखा जाता है कि चावल के पौधे अच्छे से प्लांट किए जाएँ। जब चावल तैयार हो जाता है तो सब मिलकर के फ़सल काटते हैं। राइस पैडीज बहुत ही छोटे होते हैं, एक होटल के कमरे जितने साइज़ के। एक खेत में मुश्किल से दो या तीन राइस पैडीज ही बन सकते हैं। एक चाइनीज़ गाँव सिर्फ़ 450 एकड़ ज़मीन से ही खुद के लिए चावल उगा सकते हैं। अमेरिका में 450 एकड़ के खेत तो एक फैमिली के पास होते हैं। वेस्टर्न और ईस्टर्न एग्रीकल्चर में यही एक सबसे बड़ा डिफरेंस है। मिड वेस्टर्न अमेरिका में फार्म्स बहुत बड़े बड़े होते हैं और इसीलिए वे मशीनों का इस्तेमाल करते हैं। वहाँ ह्यूमन एफर्ट्स कम है और मशीन की मदद से फार्मर ज़्यादा फ़सल उगा सकते हैं। चाइनीज़ और बाकी एशियंस के पास में ज़्यादा इक्विपमेंट नहीं होता, ज़्यादा फ़सल के लिए वो लोग ज़्यादा वक्त देते हैं और ज़्यादा एफर्ट्स देते हैं। राइस पैडी छोटे होते हैं, मगर फार्मर इसे जानबूझ करके इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वे राइस की क्वालिटीज़ के साथ में समझौता नहीं करना चाहते हैं और अगर ज़्यादा फ़सल चाहिए तो किसान ज़्यादा मेहनत भी कर लेते हैं। और यूरोपियन फार्मर विंटर के दिनों खाली बैठा रहता है, इन दिनों उसके पास में कुछ काम नहीं होता है तो वे लोग सोते रहते हैं। ग्राहम रॉब एक हिस्टोरियन ने लिखा है कि फ्रांस जैसे देश में किसानों की हालत नाइनटीन सेंचुरी में भी ये है कि बहुत दिनों तक में खाली बैठने के बाद में थोड़ा बहुत काम करने का मौका मिलता है, जबकि चाइनीज़ फार्मर कभी भी खाली नहीं बैठते हैं। गर्म मौसम में वो बैम्बू हैट्स और बास्केट बना करके बेचते हैं।
राइस पैडीज की मरम्मत करते हैं, वे ड्राई बीन कार्ड और टोफू बनाते हैं। जब फ़ार्मिंग सीज़न नहीं होता है तो चाइनीज़ लोग पैसे कमाने के लिए बाकी के छोटे मोटे काम करते रहते हैं। जब स्प्रिंग का मौसम आता है तो चाइनीज़ फार्मर फिर से सवेरे अपने खेतों में चल पड़ते हैं। चावल उगाना, गेहूँ या मक्का उगाने से बीस गुना ज़्यादा मेहनत का काम है। और एक चाइनीज़ फार्मर राइस पैडीज़ में हर साल तीन हज़ार घंटे काम करते हैं। किसानों की कह, कड़ी मेहनत इस चाइनीज़ का कहावत में, चाइनीज़ की कहावत में नज़र आती है, सर्दियों में असली आदमी जम करके मर जाते हैं और खाने के लिए भगवान की तरफ़ मत देखो, बल्कि दोनों हाथों को काम करते हुए देखो। और आखिरी वाला रिसन कहावत से बिल्कुल अलग है, अगर भगवान नहीं लाएगा तो धरती नहीं देगी। इससे ये समझ में आता है कि ईस्टर्न एग्रीकल्चर ज़्यादा मेहनत वाली और प्रैक्टिकल है। राइस पैडीज एशियन फार्मर्स के कड़ी मेहनत की झलक है। उन्होंने अपनी मेहनत से ही मेजर के नेचर के चैलेंज को एक्सेप्ट किया और अपनी गरीबी पर जीत हासिल की, क्योंकि हार्ड वर्क उनके कल्चर और लेगेसी का हिस्सा है। वे जहाँ जाते हैं, अपने इस क्वालिटीज़ को साथ लेकर के जाते हैं। कंक्लूजन, अब हमें पता है कि हम सक्सेसफुल होने के लिए सिर्फ़ टैलेंट से नहीं, काम नहीं चलता है। उस टैलेंट को प्रैक्टिस करने के लिए स्पेशल अपॉर्चुनिटी भी मिलनी ज़रूरी है। हमने अपब्रिंगिंग की इम्पोर्टेंस भी जाने, क्योंकि आउटलायर्स ऐसे ही नहीं पैदा होते हैं। सही वक्त और सही जगह जहाँ वे पैदा होते हैं, उन, उसका भी उस, उनके सक्सेस में बड़ा हाथ होता है। हालाँकि किसी इंडिविजुअल की क्वालिटी को उसके सक्सेस को एक्सप्लेन करना आसान है, मगर वे सब क्वालिटीज़ उन्हें अपने कल्चर से भी मिलते हैं। इन सब सक्सेस स्टोरीज से हमें अगर ये बात सीखने को मिलती है कि हमारे पास में जो है, हमें उसका ही इस्तेमाल करना होगा। अगर हमें वो अपॉर्चुनिटी या एडवांटेजेस मिले तो हम उसमें अपनी मेहनत भी जोड़ सकते हैं और इसी तरह हम भी आउटलायर्स बन सकते हैं।